हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका UPSC Pathshala के प्लेटफॉर्म पे, जहां हम लोग आज के editorial डिस्कशन और रीडर डिस्कशन, बेसिकली जो द Hindu के editorial है उसको डिस्कस करेंगे, और जो करंट अफेयर का हमारा है, जिस जो रीडर के रूप में आप लोगों को मिलता है, उसको मैं थोड़ा डिक्टेट कर दूंगा ताकि आपको पढ़ने में आसान हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं द Hindu के editorial से। तो अगर आज द Hindu के editorial वाला सेक्शन अगर आप देखेंगे आज का, तो उसमें आपको साउंड नहीं, साउंड क्लियर है? अगर साउंड नहीं आ रहा होगा तो, तो तीन लोग एटलीस्ट मैसेज कर दीजिएगा ताकि मुझे क्लियर हो जाए। तो अगर आज हम लोग द Hindu के आर्टिकल को देखें तो जो पहला आर्टिकल है एन इनकम्प्लीट रिफॉर्म, किसकी बात हो रही है? तो यहाँ पास जीएसटी की बात हो रही है। इसको हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे कि क्यों जीएसटी को एक इनकम्प्लीट रिफॉर्म कहा जा रहा है, क्या क्या कारण है, या अभी तक जीएसटी के क्या फायदे हमको हुए हैं, जीएसटी के ऊपर चर्चा करेंगे। तो ये आज हम डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद जो सेकेंड आर्टिकल है, जो सेकेंड आर्टिकल है a macro view of a physical health of the state, जो हमारे राज्य हैं उनके फिजिकल हेल्थ की बात कर रही है। फिजिकल हेल्थ क्या होता है? राजकोषीय, कि राजकोषीय इनकी स्थिति कैसी है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। जिन्होंने इकोनॉमिक्स पढ़ लिया होगा उनके लिए ये दोनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोनों फिजिकल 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 जो पॉलिसीज हैं या फिजिकल पॉलिसी पब्लिक फाइनेंस, उस वाले चैप्टर के अंतर्गत हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो ये दोनों चीजें जिन्होंने इकोनॉमिक्स पढ़ लिया उन्हें समझ में आना चाहिए, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो भी, उन्हें भी समझ में आ जाएगा, जब पढ़ेंगे तो और चीजें क्लियर हो जाएंगी। क्लियर है? तो ये उनके लिए टेस्ट है, एक तरह से अपने टेस्ट के लिए लीजिएगा कि क्या चीजें समझ में आई या नहीं आई। फिर नीचे एक है थर्टिंग ट्विटर, हमने डिस्कस किया था कि कैसे हाई कोर्ट ने भी जो ट्विटर पर बैन वगैरह लगा था उसके ऊपर जो चर्चा की थी, तो हम लोगों ने कर लिया है, तो अभी इसमें कुछ नयापन नहीं है, तो हम लोग अभी के लिए इसको नहीं करेंगे। फिर antibodies with promise a lifeline India await. Antibodies क्या होते हैं? एंटीबॉडीज का बहुत इलाज होता है। एंटीबॉडीज आपके शरीर में होते हैं जो विभिन्न प्रकार की बीमारियों से, विभिन्न प्रकार के वायरसों से लड़ते हैं। तो इसके ऊपर एक चर्चा है, अभी इसको हम लोग शामिल नहीं कर रहे हैं, कभी हेल्थ वगैरह के इशूज पर आएगा तो हम उसे करेंगे। और दूसरा एक आर्टिकल यहाँ पास आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा मैं इसको यहीं समझा देता हूँ कि lesson from the fracas over food grain. अभी एक दिन हमने पढ़ा था कि कैसे जो एफसीआई है, एफसीआई के अंतर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने स्टेट गवर्नमेंट का जो राइट था खरीदने का ओपन मार्केट से, वो हटा दिया कि ये नहीं खरीद सकते। हुआ क्या था कि कर्नाटक की सरकार ने वादा किया था कि हम खूब सारे गरीबों को भोजन देंगे, मतलब अनाज देंगे। तो इस चलते पॉलिटिकल चलते उन्होंने बोल तो दिया, लेकिन अब वो ग्रेन खरीदेंगे कहाँ से, परचेज कहाँ से करेंगे? अब एफसीआई के पास आती है, एफसीआई ने इसे रोक दिया है। तो इसके ऊपर जो पॉलिटिक्स हो रहा है, ये चीजें हैं, तो स्टेट को यहाँ पर संज्ञान लेना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि पहले ही इस ग्रेन वगैरह को रोक ले। तो ये हम लोगों ने भी किया हुआ है, पिछले हफ्ते ही शायद हुआ है या इस हफ्ते शायद मंडे वगैरह को हुआ होगा। तो ये चीजें आपकी यहाँ से क्लियर हो जाएंगी। क्लियर है, ये आपका एक हो गया। अ, उसके बाद ये दो आर्टिकल हमको करने हैं, दोनों ही एक जीएसटी से रिलेटेड है और एक फिजिकल हेल्थ, दोनों ही फिजिकल पॉलिसी से रिलेटेड आर्टिकल्स यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो देखिए आज के आर्टिकल का मेन जो संदर्भ है वो क्या है, तो इसमें जो बात की गई है कि डिस्पाइट गेन, हमने गेन तो प्राप्त कर लिया है इन द इनडायरेक्ट टैक्स। अब आपको इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स पता होना चाहिए। यहाँ किसकी बात हो रही है, इनडायरेक्ट टैक्स की बात हो रही है। पहला चीज रिजीम, कि हमने बहुत सारा गेन प्राप्त किया किस चीज में, इनडायरेक्ट टैक्स रिजीम में, is yet to become truly simple and efficient. लेकिन अभी भी ये बहुत आसान और एफिशिएंट, बहुत लाभप्रद होने में अभी भी इसको टाइम लगेगा। किसकी बात हो रही है, इनडायरेक्ट टैक्स की बात हो रही है। इसका मतलब अगर आप टैक्स पढ़ेंगे भारत में कर संरचना, तो कर संरचना आपको दो प्रकार की मिलेगी, एक इनडायरेक्ट टैक्स और एक डायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स की इसमें बात नहीं हुई है, बात किसकी हुई है, इनडायरेक्ट टैक्स की। इसका मतलब अप्रत्यक्ष करों की बात हुई है। अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत जो सबसे बड़ा प्रत्यक्ष कर अभी है वो क्या है, जीएसटी है। पहले बहुत सारे अप्रत्यक्ष कर थे, जीएसटी के आने के बाद से बहुत सारे अप्रत्यक्ष करों को शामिल करके एक बना दिया गया जो जीएसटी आ गई। समझ में आ रहा है? जैसे सीमा शुल्क आपका था, उत्पाद शुल्क था, एक प्रोडक्ट टैक्स था, ये सभी क्या थे, इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स अभी के लिए जो नहीं समझ, जो जिन्होंने इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ा उसके लिए मैं समझा दूं कि इनडायरेक्ट टैक्स वो टैक्स होते हैं जो लगता किसी और पर है और उसकी पेमेंट गवर्नमेंट को कोई और दे रहा होता है। सबसे आसान तरीका है, आप कोई भी प्रोडक्ट कंज्यूम करने के लिए परचेज कर रहे हैं, जैसे मैं बिस्किट खरीदा या सामान कुछ भी परचेज कर रहा हूँ, कपड़े लिया, जो भी लिया, जब मैं वहां टैक्स पे करता हूं तो उस टैक्स को हम इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। और जो मुझ पे लगा और मैं ही पेमेंट करूंगा, जैसे हेल्थ वेल्थ टैक्स हो गया आप मेरा मेरा इनकम टैक्स हो गया, कंपनियों का कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स हो गए, ये जो टैक्स है वो क्या है, डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आते हैं। तो ये चीज आपने समझ लिया। ऐसे टैक्स जैसे इनकम, मेरी इनकम मेरे पे लगा मैं ही भरूंगा, कॉर्पोरेट टैक्स जिस कॉर्पोरेट कंपनी पे लगा है वही भरेगा, अगर मेरे पास वेल्थ है कुछ तो इस वेल्थ पे मेरा धन है तो मैं ही से चुकाऊंगा। यहाँ क्या होता है अप्रत्यक्ष कर में, जैसे मान लेते हैं एक बिस्किट का, ब्रिटानिया का बिस्किट का मैंने खरीदा, इस बिस्किट के पैकेट का दस रुपए टैक्स के साथ है, टैक्स मैं ही पेमेंट कर रहा हूं, लेकिन गवर्नमेंट को कौन कर रहा है, गवर्नमेंट को ये ब्रिटानिया कंपनी वाला करता है। तो लगा मुझे, क्योंकि मैं बिस्किट खा रहा हूं तो मुझे देना चाहिए, लगा मुझ पे, लेकिन दे कौन रहा है? कंपनी। ये इनडायरेक्ट टैक्स होता है। इनडायरेक्ट टैक्स पहले क्या थे, जीएसटी के आने से पहले अलग अलग थे। तो क्या थी, केंद्र अपना अलग इनडायरेक्ट टैक्स लगाती थी और राज्य अपना इनडायरेक्ट टैक्स अलग लगाती थी। क्लियर है? फिर जीएसटी, क्योंकि इसमें परेशानी होती थी, आपको दस तरीके का टैक्स दस जगह देना पड़ रहा है, तो एक रिफॉर्म लाया गया जिसका नाम दिया गया GST, goods and services tax. आपको देख के भी लग रहा हो किस किस का है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ये एक इनडायरेक्ट टैक्स होता है, क्योंकि ये और ये केंद्र और राज्यों के जो विभिन्न कर थे इसको हटा करके आप इतने ज्यादा मत करो, जीएसटी कर लो, इसी के अंदर हम जोड़ लेंगे, इससे सेंटर को भी पैसा मिल जाएगा, इससे स्टेट को भी पैसा मिल जाएगा, ताकि जो एक बिजनेसमैन है उसके लिए आसान हो जाए। तो जीएसटी जब आया तो जीएसटी से आने के बाद बहुत एफिशिएंट काम हुआ, बहुत एफिशिएंट काम हुआ। इन सब चीजों को आपको यहाँ पर समझना है कि अब ऐसी प्रॉब्लम क्या है। अप्रत्यक्ष कर क्या है ये तो आपको समझ लिया ना, मैंने यहाँ समझा दिया। ये अप्रत्यक्ष कर वैसे कर थे जो कि लगता किसी और पर है और देता कोई और है। एग्जाम्पल ग्रुप में मैंने GST, VAT, excise duty, custom duty, ये सब उसके एग्जाम्पल है। हुआ क्या कि देखिए, जब जीएसटी आया तो जीएसटी के साथ क्या था कि 2016 में मुद्रित विमुद्रीकरण हुआ था, नोटबंदी। जीएसटी 2017 में आया तो ये इस तरह से देखा गया कि अभी इस शौक से हमारी इकोनॉमी उबर नहीं पाई थी। और 2000, क्योंकि देखिए रिफॉर्म अच्छा है, लेकिन किसी भी रिफॉर्म को आने के बाद जो जो यथा स्थिति होती है उसमें बदलाव होता है। तो ये चीज देखा गया कि अभी टैक्स स्ट्रक्चर जो भारत का है, इवन हमारा जो हम हम कंट्री को क्या मूव किए भाई, यहाँ अलग अलग था, राज्य अलग अलग रेट लगाते थे, अब जीएसटी के अंदर एक रेट हो गया। तो जीएसटी पहला चीज आपसे पूछे तो क्या एक इनडायरेक्ट टैक्स है, और ये वन नेशन वन टैक्स है, ठीक है, वन नेशन वन टैक्स की बात करता है। इसका मतलब भाई जीएसटी के रेट यूपी में और तमिलनाडु में अलग अलग नहीं हो सकते ना, लेकिन जब स्टेट अपना जब लगाता था तो कर सकता था। इसलिए GST one nation one tax के अंतर्गत आ गया। टैक्स रिफॉर्म है, इनडायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म है, कंट्री को आगे लेकर के चला गया। इसमें स्टेट बाउंड्री जो थी, स्टेट बॉर्डर पे जो बॉटल नेक चेकिंग होती थी वो बंद हो गई। क्यों बंद हो गई? इंटर स्टेट आपने चेकिंग बंद कर दिया। क्यों क्यों बंद कर दिया? क्योंकि चेक करने की जरूरत नहीं पड़ी ना, अब एक ही रेट में वहां भी मिल रहा है, यहाँ भी मिल रहा है, तो कोई स्मगलिंग करेगा क्यों? जैसे दो चीजें अभी हम लोग इसमें पढ़ेंगे कि शराब, पेट्रोलियम, ये सब चीजें नहीं है, तो पेट्रोल के दाम आपको अलग अलग राज्यों में अलग अलग दिख रहे हैं, क्योंकि वो जीएसटी के दायरे में नहीं आता। और शराब के भी दाम अलग अलग राज्यों में अलग अलग दिख रहा है, इसलिए इनकी इनकी बॉर्डर पे अलग अलग दाम हो सकते हैं कि भाई ये ये स्टेट लग गया तो ये दाम, ये स्टेट लग गया तो ये दाम, लेकिन यहाँ पर ऐसा देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो हुआ क्या है कि अभी हमारा इसमें तो अच्छा खासा आया है, उछाल देखने को मिली है, लगभग 1.7 लाख करोड़ के आसपास हमारा जीएसटी से कलेक्शन हो रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई, देखिए जो राज्य सरकार थी, राज्य सरकार अपने हिसाब से तय करती थी रेट, बढ़ा दी घटा दी। अब जीएसटी के अंतर्गत आने के बाद राज्यों को तो बढ़ाने घटाने का चला गया, और जीएसटी की जो मेन पावर चली गई वो किसके पास चली गई, सेंटर के पास चली गई, केंद्र। इस चीज के क्षतिपूर्ति के लिए राज्यों को जीएसटी जीएसटी मुआवजा देने की बात कही गई थी। कितना आपको यहाँ पर दिखेगा जीएसटी कंपनसेशन, कि जीएसटी कंपनसेशन 2026 के ये एक्सटेंड करने की बात चली है। ये दो कुछ सालों तक था कि आपको ना कंपनसेट क्यों, क्योंकि आपके टैक्स लेकर के जीएसटी में कर दिए गए, तो केंद्र राज्य कहाँ से पैसे लेंगी, तो उसी के रूप में कंपनसेशन के लिए जीएसटी को दिया जा रहा था इनिशियल पांच साल के लिए, ठीक है। लेकिन अब इसे 2026 तक बढ़ाने की बात चल रही है। क्यों चल रही है इसको आप समझिए कि राज्य बोल रहे हैं कि कोविड आ गया, कोविड लॉकडाउन, बहुत सारी प्रॉब्लम आई, इंडस्ट्री परेशान हो गई, जीएसटी अपीलेंट ट्रिब्यूनल नहीं बैठ पाई है, जीएसटी डिसीजन नहीं दे पा रही है। इन सब चीजों को लेकर के राज्यों का कहना है कि हमें कंपनसेशन, और जो केंद्र सरकार पैसा दे रही थी, कंपनसेट कर रही थी, ये कंपनसेशन और यहाँ पर मांगा जा रहा है ताकि उनकी स्थिति को सही किया जा सके, ठीक है। मुआवजे की बात जीएसटी एक्ट में ही थी कि हम सरकार को पांच, राज्य सरकारों को पांच साल देंगे जिससे कि वो इस कंपनसेशन को प्राप्त कर लें, इस बदलाव को समायोजित कर पाए। लेकिन इन सब चीजों की वजह से यहाँ पास इसकी मांग हो रही है कि इसको 2026 तक बढ़ा दिया जाए, क्योंकि अदरवाइज हमारे पास हमारे पास जो रुपए हैं वो कम पड़ जाएंगे। तो ये चीज यहाँ पास देखने को मिला था। फिर पूछ रहा कि आगे का रास्ता क्या है, तो देखिए दो चीजें हैं जीएसटी के अंदर। जो रिजोल्यूशन है, रिजोल्यूशन मतलब जो विवाद होते हैं उसका निपटारन जो है वो जल्दी होना चाहिए, उसके लिए आप ट्रिब्यूनल बनाइए। दूसरा आपका रेट रेशनल होना चाहिए। रेट मतलब इसके जो दाम होते हैं या दर जो होते हैं, स्लैब होता है, जो स्लैब में भी है कि आप इन स्लैबों को कंपनसेशन मतलब मुआवजा ना, मुआवजा मिलता है ना, ये तो कंपनसेट हो गया ना, कंपनसेट करना मतलब उसके बदले आप दे रहे हैं, ठीक है। तो रोड मैप तो आपको रेशनलाइज करना होगा। और इंक्लूजन, देखिए किन किन चीजों का इंक्लूजन नहीं है भारत में, तो इलेक्ट्रिसिटी का इंक्लूजन नहीं है जीएसटी के अंदर, इसलिए अलग अलग रेट का स्टेट गवर्नमेंट लगाई है। पेट्रोलियम का नहीं है, रियल इस्टेट इसके अंतर्गत नहीं आता है, और आप एक शराब को भी लिख लीजिएगा, ये जब आएगा तो इसे भी शामिल कीजिए। और जीएसटी काउंसिल की है कि जीएसटी काउंसिल, जैसे जीएसटी काउंसिल ऐसा नहीं कि ये केंद्र सरकार की ही बातें बस मानने के लिए हो, इसमें एक चर्चा हो जिस पर की आधारित निर्णय लिया जा सके, तभी हम आगे जाकर के चीजों को भर पाए। क्योंकि स्टेट को भी पैसा चाहिए, स्टेट को रन करने के लिए पुलिस है, शिक्षा है, रख रखाव है, बहुत सारे खर्च है राज्यों को, तो राज्यों को इन खर्चों को करने के लिए उनको पैसा चाहिए, जो कि लाजमी सी बात है। तो ये आपका आर्टिकल था जिसके अंदर जीएसटी के ऊपर जो अभी तक की है वो एक जीएसटी के ऊपर इन्होंने रिपोर्ट दिया था, फाइव ईयर के फाइव ईयर में जीएसटी ने क्या वर्क किया है। एक उस रिपोर्ट को आप लोग five year of GST report search कीजिएगा, ये एक आपको काम दे दे रहा हूं मैं, इस रिपोर्ट को सर्च करके देखिएगा जीएसटी के आने के बाद कैसे कैसे चीजें बदलाव हुई है। अब आ जाइए दूसरे पे, थोड़ा उसी से रिलेटेड चीजें हैं। राज्यों के फिस्कल हेल्थ, अभी हमने पढ़ा कि भाई राज्यों के पास पैसा नहीं है, राज्य ऐसा बोल रही हैं, तो राज्यों का जो फिस्कल हेल्थ है उसके बारे में हमको देखना है कि स्थिति क्या चल रही है वहां पर हर एक राज्यों की। तो संदर्भ क्या है कि स्टेट क्या कर रही है ना कि more than third of total revenue spend 60% combined to the expenditure and have share of government borrowing around 50%। कहने का मतलब है कि जो स्टेट हैं, राज्य हैं, वो बहुत ज्यादा क्या कर रही हैं, कर्ज पर चल रही हैं, कर्ज पर चल रही हैं, या आप कह रहे हैं कि उधार मांगती हैं, या सेंट्रल गवर्नमेंट से फिर मांगते हैं कि फंड दीजिए चीजों को करने के लिए। तो ये जो प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को हमको सॉल्व करना पड़ेगा। क्या ऐसा आया है कि ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। जो राज्य हैं, राज्य कई तरह के चीजें अपना रही हैं, तो इन चीजों से इन्हें उबरने की जरूरत है। क्लियर है? तो प्रॉब्लम क्या है, राज्य के खर्चे ज्यादा, कर्ज कम लिया जाएगा। जब खर्चे ज्यादा हो जाएंगे आपके आय से, यही घाटा भी कहते हैं। अगर आप राजकोषीय के अंतर्गत घाटा पढ़ेंगे तो घाटा क्या है, खर्च अगर ज्यादा है, जैसे मान लीजिए मैं बारह हजार खर्च कर दूं और मुझे दस ही हजार रुपए मिले, तो ये दो हजार रुपए तो मुझे कहीं से फाइनेंस करने पड़ेंगे, ये फाइनेंस आपको करना। फिर राजकोषीय असंतुलन क्या है, राजकोषीय संतुलन, ये ये जो मैंने समझाया ये राजकोषीय असंतुलन है, जिसमें आपका जब व्यय या खर्च जो है वो आपकी आय से, याद रखिएगा भारत में राज्य सरकार की आय लिमिटेड है, क्योंकि इनकम टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स, अब तो जीएसटी भी राज, लेकिन राज्यों को उनका हिस्सा मिलता है फाइनेंस कमीशन के द्वारा। जो फाइनेंस कमीशन बैठती है ये रिकमेंड करती है कि जो केंद्र के पास पैसा गया है उन पैसों का बंटवारा किस आधार पर होगा। लेकिन वहां भी केंद्र सरकार कुछ चालाकियां करती है, जैसे सेस वगैरह, उपकर वगैरह लेने का जब काम करती है, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसी के आधार पर हम स्टेट के बजट को देखने का प्रयास करते हैं कि क्या स्थितियां हैं सभी राज्यों की भारत में। राजकोषीय घाटा क्या है, इसे कम करने के उपाय। राजकोषीय घाटा क्या होता है, सिंपल सा, आप अभी फिस्कल डेफिसिट को बहुत ज्यादा लिटरल फिस्कल डेफिसिट मत ले लीजिएगा जिसमें उधार को नहीं, हम व्यय और आय, भाई आपने ज्यादा व्यय कर दिया, आप अपने चादर से ज्यादा फैलाएंगे तो वो व्यय होगा, तो आपको ये चीज कम करना पड़ेगा। तो देखिए फिस्कल इम्बैलेंस आया क्यों, तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि गवर्नमेंट जब भी गवर्नमेंट जब भी व्यय करेगी खूब, आय उनका निश्चित नहीं रहेगा तो घाटा होगा।
इसका मतलब सरकार को हर समय कोशिश करना चाहिए कि अपने आय को क्या करे, इंक्रीज करे, इस रिस्पेक्ट में व्यय को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि व्यय जरूरी है। बहुत सारे ऐसे काम हैं जैसे पुलिस हो गया, शिक्षा हो गया, रोड हो गया, ये सब गवर्नमेंट को ही करना है। हमारी सुरक्षा है, सेना है, इन सब का काम किसको, सरकार को करना है। तो व्यय तो सरकार के पास है, तो सरकार को सुनिश्चित करना चाहिए कि हमारे पास आय के भी स्रोत हैं। सरकार को आय कब प्राप्त होगी? जब हमारा टैक्स बढ़ेगा, टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगा। टैक्स कलेक्शन कब ज्यादा होगा? जब परचेजिंग ज्यादा होगी या जब इनकम ज्यादा होगी लोगों की। तो ये गवर्नमेंट को सुनिश्चित करने का काम है। अब पढ़िए कि फिस्कल ईयर 2023-24 का अगर हम देखें फर्स्ट क्वार्टर को, तो ये दिख रहा है कि गवर्नमेंट डेफिसिट बढ़ा है। General government deficit and debt that occurred during COVID nineteen pandemic has begun to recede. क्योंकि देखिए कोविड नाइनटीन में तो लाजिमी सी बात है कि कोविड नाइनटीन से हम तुलना नहीं कर सकते। जिस समय कोविड नाइनटीन आया उस समय सभी चीजें ठप पड़ गई। जब सब चीजें ठप पड़ गई तो गवर्नमेंट की आय तो कम हो गई, ठीक है। इसका मतलब कोविड नाइनटीन का तो हमें समझ में आता है क्योंकि आपका व्यय बढ़ गया, आपको वैक्सीन पे, लोगों के खाने पे खर्च करना पड़ा, आपकी आय कम हो गई, फिर प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा है। कोविड नाइनटीन के ठप पड़ने के बाद स्थिति तो हमारी सुधर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जो स्थिति सुधरनी चाहिए उस लेवल पर नहीं गई है। There has been significant post pandemic fiscal correction in union and state level. At the union level देखिए जो उस समय था 2021 की जो बात कर रहे हैं, क्यों 2021 में बढ़ा? 2021 में तो बढ़ने का रीजन हो गया ना कि आपके आ, आय नहीं होंगे, तो वो 9.1% ऑफ जीडीपी था। इसको जब भी लेते हैं तो हम जीडीपी में देखते हैं ना कि जीडीपी का कितना परसेंट आपको घाटा है, तो 9.1 बढ़ गया था, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब जो है स्थिति 5.9, ये बजट का एस्टिमेट है 5.9, और आ, आ, जो स्टेट्स का है वो 4.1 जो कि 3.2 से डिक्लाइन कर गया। इसे एक बार आप डेटा को देख लीजिएगा, ये डेटा आपको बजट में भी मिल जाएगा। कहने का मतलब है कि फिजिकल डेफिसिट 3% के अराउंड लेकर आना है आपको, और अभी 9.1 तो वो एक केस में था, लेकिन अभी भी जो एस्टिमेट किया है गवर्नमेंट ने 2023-24 के लिए इनका एस्टिमेट 5.9 है, जो कि स्टिल बहुत ज्यादा है। 5.9% ऑफ जीडीपी अगर घाट फिस्कल डेफिसिट हो रहा है वो भी एक ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर सुझाया गया है कि किन किन चीजों को गवर्नमेंट को करना चाहिए कि हम फिजिकल कंसोलिडेट कर पाए। कंसोलिडेट करने का मतलब हम स्थिति अच्छी कर, कर पाए, और इसको किस तरीके से हमको करना पड़ेगा। और स्टेट के ऊपर आप यहाँ पर देख लीजिए, uh, uh, the analyzing here the based of the uh, uh, data collected from individual budget, 17 major state, these state are responsible for more than 90% of combined state. जो ये 17% है इनकी स्थिति। अब क्या है कि ये जो कोविड नाइनटीन हुआ, यूक्रेन का वार हो गया, स्टेट की प्रियोरिटी हो गई, एक स्टेट का चेंज हो गया, ये सब रीजन है जो कि आपको यहाँ पर बहुत ज्यादा, क्या आप लिख सकते हैं अगर कभी पूछे तो कोविड नाइनटीन एक रीजन है जिसका इंपैक्ट अभी भी देखा जा रहा है। दूसरा यू-, रसिया यूक्रेन वॉर आप दे सकते हैं। थर्ड आप क्या दे सकते हैं कि स्टेट ना इररिस्पॉन्सिबल तरीके से खर्च कर रहा है, बिजली फ्री कर देना, ये फ्री कर देना, मोबाइल बांट देना, डेटा बांट देना, ये चीजें आपको नहीं करेंगी। फिर आपका है कि जीएसटी से कम, जीएसटी आपको मिल पा रहा है कि नहीं, या आप इसको लिख सकते हैं टैक्स बेस। टैक्स बेस का मतलब क्या हुआ कि भारत में जो टैक्स कलेक्शन है ना बहुत कम लोगों के द्वारा हो पा रही है, तो हमारा जो टैक्स बेस है, इसीलिए जब भी प्रधानमंत्री अगर टैक्स वगैरह पे भाषण देते हैं तो वो हर समय कहते हैं कि भारत को एक टैक्स बेस मजबूत करना है ताकि ज्यादा लोगों से कलेक्शन हो पाए। फिर यहाँ ने कहा कि नॉन जो, अ, अ, रेवेन्यू है पेंडेमिक से स्टेट का वो भी गिरा है। ये जो लास्ट पॉइंट उन्होंने कहा है नॉन जीएसटी रेवेन्यू और also showing sign of recovery after the pandemic in most state, कि कुछ जगहों पे तो अच्छी हुई है लेकिन अभी और सुधार करने की हमें आवश्यकता है। तो ये, ये जो चीजें हैं ये रीजन है, तो आपको इसी को सुधार करने की जरूरत पड़ेगी। भाई जीएसटी को और अच्छा कीजिए, स्टेट को और आय के स्रोत बढ़ाने चाहिए, टैक्स कलेक्शन आपका बढ़ना चाहिए, ये चीजें आपकी होनी चाहिए। फिर ठीक है, फिजिकल चैलेंजेस क्या क्या हैं, तो आपको फिजिकल चैलेंजेस समझ में आना चाहिए। ये देखिए राजकोषीय नियंत्रित शब्द क्या है कि आप रिड्यूस करेंगे, आप रिड्यूस करेंगे अपने फिजिकल खर्चे को। अपने खर्चों को रिड्यूस करने का क्या है कि आप अपने खर्चे को करते समय ये देखिए कि कौन से दो तरीके के खर्चे होते हैं, एक होते हैं राजस्व खर्चे और एक होते हैं पूंजीगत खर्चे। ये हम लोग उसमें पढ़ लेंगे जब इकोनॉमी आप लोग पढ़ेंगे। तो राजस्व खर्चे अगर ज्यादा हो रहे हैं ना, ये ज्यादा चिंता का विषय है। अगर ये बढ़ रहा है ना तो चलिए ये ठीक है कि आपको घाटे तो हो रहे हैं, बट कुछ हद तक हम इसको क्या करेंगे, कंट्रोल करेंगे, ठीक है। इसको स-, इस, इसको ज्यादा खर्च होना सही माना जाता है क्योंकि आपसे उसका इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा होता है। लेकिन राजस्व खर्चे अगर सरकार ज्यादा कर रही है तो ये एक बहुत मु-, मुसीबत का काम है। फिर इन्होंने इसी में लिखा है आगे कि स्टेट की स्थिति आप देख लीजिए 2023 में आंध्र प्रदेश 40% जो रेवेन्यू डिफिसिट, हरियाणा 50%, राजस्थान 30, वेस्ट बंगाल, ये स्थिति बहुत खराब है, ठीक है। इवन, अ, एक यहाँ पर देख, आपको लिखने देखने को मिलेगा an assessment successive finance commission, twelfth finance commission, Kerala, Punjab and West Bengal, इनको फाइनेंशियली स्ट्रेस स्टेट कहा गया था, ठीक है। कि ये कौन कौन से, केरल, पंजाब और वेस्ट बंगाल, इनको फाइनेंशियली स्ट्रेस कहने का मतलब कि ये राजकोषीय रूप से बहुत तनाव से गुजर रहे हैं, इनकी स्थिति और भी खराब है। तो stress increase 7 measure in terms of level of revenue, ये चीजें आपको करनी पड़ेगी। तो आगे है कि सरकार, सामान्य सरकारी व्यापारिक स्थिरता के लिए से क्या अर्थ है, तो आपको इसमें स्थिरता, आपकी स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी क्या होगी जब आपकी आय का स्रोत फिक्स रहेगा। जैसे मान लीजिए जिसकी आय हम, हम ही लोग में अगर जो नौकरी जिसकी स्टेबल है वो अच्छा है, तो स्टेबिलिटी होती है जो कि हमारे फिजिकल नंबर को देंगे। यहाँ पर जीएसडीपी जो लिखा रहेगा वो स्टेट की जीडीपी की बात कर रहा होता है, और ये आंकड़े हैं, ज्यादा वो नहीं है।
आ, ये वाला लाइन आप जब भी आपको लिखना है तो इस तरह के लाइन आपको हर समय लिखना है। Some of this state has also been big driver of public capital expenditure and favoured investment destination for private investor. अगर स्टेट, अगर घाटा करके कोई स्टेट अगर पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब जो अवसंरचना है, जो अवसंरचना है, मैं अवसंरचना ही लिख देता हूं, जो अवसंरचना का निर्माण कर रही है जिससे जॉब क्रिएट होगा, तब तो सही है। आप कैपिटल ऐसा लगाइए या पैसे ऐसे खर्च कीजिए जो कैपिटल फॉर्मेशन कर सके, वो अच्छे खर्च हैं, क्योंकि उससे आप आने वाले भविष्य में, जैसे मान लीजिए मुझे अगर पचास हजार रुपए मिलता है, मैं इससे उड़ा देता हूँ, उड़ाने का मतलब मैं ऐसे खर्चे करता हूँ जिससे कुछ निर्माण नहीं होता, तो आगे चल करके मेरा आय तो बढ़ेगा नहीं। लेकिन अगर इसी पचास हजार में मैं दस हजार खर्च करता हूँ खाने पीने रहने पर और चालीस हजार को मैं इन्वेस्ट कर देता हूँ, तो मेरे आगे आने वाले समय में आय के स्रोत बढ़ जाएंगे। वैसे ही चीजें यहाँ पास है कि सरकार को चाहिए कि वो कैपिटल एक्सपेंडिचर ज्यादा करे। क्लियर है? तो ये आपका आज का आर्टिकल था। आगे का रास्ता जो है, फ्रेमवर्क कैसा होना चाहिए, तो फ्रेमवर्क में आपको देखिए जो स्टेट है वो चाहती है कि हमें सेंटर से इस इंटरेस्ट फ्री लोन मिल जाए, इंटरेस्ट फ्री लोन मिल जाए, ये चीजें आपको यहाँ से कि स्टेट फ्री लोन मिल जाए, काम चल जाए, लेकिन ये ऐसा हो नहीं सकता। इसलिए इन्हें क्या करना पड़ेगा कि अपना जो रेवेन्यू का खर्चा है ना, जो राजस्व का खर्चा है, जो राजस्व का खर्चा है वो कम करें, उसको कम किया जाए, उसकी स्थिति को सुधारा जाए, ये है। फिर फॉरवर्ड क्या है कि ग्रांट वगैरह पे टिक करके ना हो, आप अपने आय के स्रोत बढ़ाइए, रेवेन्यू डिफिसिट को कम कीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च कीजिए, आय के स्रोत, और दूसरा कि टैक्स चोरी वगैरह को बचाइए। इन सब चीजों को आप कंसीडर करके आगे बढ़ सकते हैं। ये आपका इसके बजट के अंतर्गत शामिल हो जाए। चलिए, तो कोई क्वेश्चन होगा तो पूछ लीजिएगा, अदरवाइज मैं editorial. यस, राजस्व खर्चे, खर्चे नहीं, खर्चे राजस्व और पूंजी दोनों है। राजस्व मतलब ऐसे खर्चे जिससे कोई निर्माण नहीं हुआ, बस आपने जैसे हम मान लीजिए मैं गया घूम आया, तो राजस्व खर्चे, घूमने से क्या है, कोई कैपिटल आगे चल करके आय की प्राप्ति तो नहीं होगी ना, वो चीजें हैं। ठीक है, चलिए जो नेक्स्ट हमारा है आज का रीडर है, एक सेकेंड, आपको रीडर्स शो करने लगेगा तो एक बार बताइएगा।
चलिए, ये स्क्रीन आपको दिखने लग गया है। चलिए, जो पहला हमारा यहाँ आर्टिकल है, पहला जो न्यूज है वो है ना, एक योजना बनाई गई है जो नाबालिग बलात्कार पीड़िता होती है उनकी सहायता के लिए। ठीक है, तो हाल ही में केंद्रीय महिला एंड विकास मंत्री जो हमारा वुमेन एंड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है, जो स्मृति ईरानी जी हैं, उन्होंने यौन उत्पीड़न की जो जैसे रेप वगैरह से जो विक्टिम्स होती हैं, अगर वो गर्भवती हो जाती है तो गर्भवती नाबालिग पीड़ित या यौन उत्पन्न उत्पीड़न से अगर कोई अगर गर्भवती हो गई है जिसके पास परिवार का कोई समर्थन नहीं है, उनके लिए आश्रय, भोजन और कानूनी सहायता जो उनको फाइट करना है अपने लिए प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू की गई है। आप इसको समझ गए? दो दो ध्यान रखिएगा, एक तो रेप पीड़ित, रेप पीड़ित वो भी एक अगर गर्भवती है तो भी, या अगर कोई नाबालिग गर्भवती हो गई है, अगर उसको घर वाले अगर उसको त्याग दिए हैं या घर वाले निकाल दिए हैं, तो ये दोनों के लिए आश्रय, भोजन और कानूनी सहायता के लिए ये योजना है। ठीक है, इस योजना के तहत क्या है कि मंत्रालय ने मिशन वात्सल्य, नाम क्या है, मिशन वात्सल्य के प्रशासनिक ढांचों में कुछ परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिला है। प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूट, देखभाल संस्थाएं चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूट के साथ सहयोग करने की बात है। अब इस प्रावधान के अंतर्गत क्या क्या योजना है इसको समझिए। मुख्य प्रावधान क्या है, तो निर्भया फंड। निर्भया फंड क्या है, जब निर्भया कांड हुआ था उसके बाद महिलाओं के सुरक्षा और इन सब चीजों को देखते हुए निर्भया फंड का निर्माण किया गया था, जो इन तरह के कामों में लगाया जाता था। तो निर्भया फंड के तहत ये काम किया जाएगा। काम क्या है, बलात्कार अगर किसी के साथ हुआ है या सामूहिक बलात्कार पीड़िता कोई है और वो गर्भवती हो गई है, या कोई गर्भवती नाबालिग लड़कियां हैं, उनको न्याय दिलाने के लिए, उनकी नाजुक देखभाल करने की सहायता के लिए इस योजना की घोषणा की गई है। सेम चीज ऊपर वाली योजना का उद्देश्य तो सभी पीड़ित बालिकों को एटलीस्ट एक छत मुहैया कराया जाए, उनको एक समर्थन दिया जाए, उसको सहायता प्रदान की जाए। दूसरा, उनके शिक्षा की व्यवस्था, उनको पुलिस सहायता, उनको मेडिकल कोई भी अटेंशन चाहिए, उनको मनोवैज्ञानिक रूप से कोई मान लीजिए मेंटल ट्रॉमा में है उसके लिए, कोई मानसिक परामर्श के लिए, कानूनी सहायता और सेवाओं के लिए ये काम किया गया है, ठीक है। इसके तहत क्या है कि तत्काल आपातकालीन सुविधाएं पहुंचाएंगी और पीड़ित बालिका अगर है या उसके नवजात शिशु है, इसको बीमा वगैरह ये कवर प्रदान किया जाएगा। परित्यक्त नाबालिग लड़कियां, परित्यक्त मतलब जिनको त्याग दिया गया है, ऐसी नाबालिग लड़कियों को आश्रय, भोजन, दैनिक जरूरतें, अदालती सुनवाई के लिए आप सुरक्षित किया जाएगा। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को याद रखिएगा कि क्या इसके लिए कोई लड़कियों को प्रूफ करने की जरूरत है? एफआईआर की कॉपी चाहिए कि भाई आपके साथ कुछ हुआ था, आपने एफआईआर किया होगा, उसकी कॉपी लाइए तब इस योजना का लाभ होगा। तो इसमें देखिए एफआईआर की प्रति अनिवार्य नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। कोई ऐसा नहीं कि मान लीजिए अगर कोई महिला नाबालिग है, गर्भवती अगर है, तो ऐसा नहीं कि उसे एफआईआर के कॉपी दिखाया जाएगा तभी इस योजना के तहत उसे लाभा लाभान्वित किया जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। उसके बाद पॉस्को क्या होता है? तो पॉस्को आपने सुना होगा, कई बार ये जिक्र आता है। ये क्या होता है? Protection of child from sexual offence. जब भी कोई चाइल्ड के खिलाफ सेक्सुअल अब्यूज होता है तो पॉस्को एक्ट लगता है, यह बहुत खतरनाक एक्ट है, ठीक है, बच्चों के साथ। तो यदि पीड़िता बच्चे को नहीं रखना चाहती तो गोद लेने का भी विकल्प रहेगा। सपोज अगर मान लीजिए बलात्कार के माध्यम से या कोई नाबालिग अगर माँ बन गई है तो उससे अगर त्यागना है या वो नहीं रखना चाहती तो उसके पास, उसके वहां पास विकल्प दिया गया, भाई कोई उसे गोद ले ले, उसका विकल्प वहां देगा। पीड़िता के इच्छा अनुसार चिकित्सीय सहायता, उसको क्या लगता है, गृह में बालिकाओं को अलग सुरक्षित स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। परिवार द्वारा छोड़े गए पीड़ितों को चार हजार रुपए की मानसिक मासिक आर्थिक सहायता दी जाएगी ताकि वो अपने खर्चे देख सकें। अब योजना के तहत पात्रता कौन रखता है, किसको यहाँ पर ये लाभ मिल जाएगा? 18 वर्ष से कम, क्योंकि हमने बात किया था नाबालिग होगी, तो 18 वर्ष से कम उम्र की लड़की जो पेनिट्रेटिव यौन हमले का शिकार हुई है, इसका मतलब जिनके साथ फिजिकल रिलेशन जबरदस्ती बनाया गया है या रेप हुआ है कोलोक्वल लैंग्वेज में, जो लड़की इस तरह के हमले या बलात्कार के कारण गर्भवती हो जाती है वो भी शामिल हो जाएंगी। कोई अनाथ है, परिवार द्वारा त्याग दिया गया है या परिवार के साथ नहीं रहना चाहती है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, इन सब चीजों को सामाजिक आप समझ ही सकते हैं, तो ये भी उसके पात्र होंगे। उसके बाद निर्भया फंड क्या है, किसके तहत इस फंड को जारी किया गया है, किसके तहत ये सहायता दी जा रही है? तो महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ दुराचार जो 2013 में घटना हुई थी, इसके बाद हजार करोड़ राशि की एक फंड बनाया गया है। इस फंड में यही सब काम जो भी महिलाओं के सशक्तिकरण से रिलेटेड काम होंगे वो काम यहाँ पर करे, कराए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये फंड कौन रिलीज करता है? तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर देता है। नोडल एजेंसी कौन है? नोडल एजेंसी मतलब उसकी देखरेख, उसको संचालित कौन करता है, एक तरह से एग्जीक्यूटिव पावर कोष किसके पास है। तो ये महिला और विकास मंत्रालय निर्भया फंड के लिए नोडल एजेंसी, नोडल एजेंसी मतलब समझ गए ना, उस फंड के लिए बताएगा कौन से काम करने हैं कौन से काम नहीं करने हैं, वो उसके उत्तरदायी होगा उस काम को। फंड के तहत योजनाएं विभिन्न केंद्रीय मंत्रालय और राज्य सरकार द्वारा कार्यान्वित की जाती है।
ये समझ में आ गया आपको। अब चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन क्या होते हैं? चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन ऐसे होते हैं जो बाल गृह हो, खुला आश्रय हो, संप्रेषण गृह हो, विशेष गृह हो, कुल मिला के ऐसे घर जहां बच्चों की देखभाल की जाती हो, जो बच्चे छोड़ दिए गए हैं, त्याग दिए गए हैं, उनकी जो देखभाल की जाती है उसको हमने बोला चाइल्ड केयर। चाइल्ड को केयर किया जाएगा, ऐसा संस्थान, ऐसा इंस्टीट्यूशन जहां चाइल्ड का केयर किया जाएगा। मिसल वात्सल्य के बारे में क्या है, जो मिसल वात्सल्य हमने पढ़ा था उसी के अंतर्गत हमने पढ़ा। तो एसडीजी के अंतर्गत सबको जीवन का अधिकार, बाल संरक्षण हमको देना है, वो करें, करना हमको है। फिर जो चाइल्ड प्रोटेक्शन के अंतर्गत हमारा लॉन्च किया गया था, इससे हमको संरक्षण देना है। मिशन की देखभाल में, सुरक्षा में भाई बहुत सारे बच्चे अनाथ हो जाते हैं, परित्यक्त किए जाते हैं, कानून का उल्लंघन करते हैं, तो उनको भी वहां दिया जाता है। विकलांग बच्चे हैं, कई आपदाओं से प्रभावित, कोई पूरा परिवार ही चला गया, आपदा में लीन हो गया, एक बच्चा बच गया, या एचआईवी अगर किसी को हो जाता है तो उसको हटा दिया जाता है, या कुछ भी ऐसी चीजें अगर हैं तो इसकी देखभाल के लिए यहाँ पर किया जाएगा। मिशन बाल अधिकारी, वकालत, जरूरत, इन सब चीजों पर न्याय प्रणाली को यहाँ पर मजबूत करने का भी कदम उठाया जाए। ठीक है, तो ये मुख्य परीक्षा में आप देख लीजिएगा, इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं, ये आप लोग एक बार इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। अब है दिल्ली अध्यादेश की वैधानिकता। दिल्ली में क्या हुआ, हम लोगों ने कई बार जिक्र किया है कि सेंटर ने स्टेट की पावर को कम कर दिया है अध्यादेश लाकर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि एग्जीक्यूटिव पावर किसके पास है, दिल्ली गवर्नमेंट के पास है। इस चीज को ओवरकम करने के लिए सरकार ने अध्यादेश लाया था। अध्यादेश के माध्यम से दिल्ली सरकार के जो शक्तियां थी उसको कम किया गया था। वो कितना वैधानिक है उसी की जांच इस आर्टिकल के तहत किया गया है। तो जो ये एक्ट है G N G N C T D act nineteen ninety one, इसी के तहत दिल्ली के एक राज्य की स्थापना हुई थी, उसके क्षेत्राधिकार बांटे गए थे। अध्यादेश क्या होते हैं, तो अध्यादेश भारतीय संविधान के आर्टिकल 123 में जिक्र किया गया है अध्यादेश का, जिसमें जब लोकसभा, देखिए हमारे यहाँ कौन पारित करता है, लोकसभा, राज्यसभा, उसके बाद राष्ट्रपति अगर साइन कर दिया तो वो बिल बन जाता है, विधेयक बन जाता है। अगर हर समय लोकसभा राज्यसभा तो वर्किंग नहीं होती या सत्र नहीं चल रहा होता, अगर सत्र नहीं चल रहा और इमरजेंसी में कोई कानून बनाना है तो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 123 के तहत यह अधिकार मिलता है कि वो अध्यादेश ला करके काम चला सकती है। हाँ, अध्यादेश को बाद में अपने संसद के द्वारा उसको पारित कराना पड़ता है। तो अध्यादेश तब प्रखायित किए जाते हैं जब संसद के दोनों सदन या कोई एक भी पारित नहीं है, मतलब कुल मिला के कानून नहीं बन सकता, उस स्थिति में रह गया। तो ये अध्यादेश के बारे में मैंने बता दिया जो बताना था। इसके बाद है, इसको एक बार पढ़िएगा, ये पॉलिटी से रिलेटेड आपकी सारी कहानियां यहाँ पर लिखा गया है कि अध्यादेश कैसे जारी किया जाता है, क्या हो सकता है, कैसे इसको पॉलिटी है। मैं एक संक्षेप में बता दूं, अध्यादेश जब सत्र नहीं चल रहा होता तो अध्यादेश राष्ट्रपति ला सकता है। अध्यादेश वैसे ही काम करता है जैसे एक विधेयक काम करता है, बस अध्यादेश के साथ यह है कि जब सदन कार्रवाई में आएगा तो आपको वहां से पारित करना पड़ेगा, आप वहां उसको एक विधेयक के रूप में कर लेंगे। जब इस विधे इस अध्यादेश के द्वारा जो भी काम किए जाएंगे वो यथावत बने रहेंगे। ये इस पूरे आर्टिकल के तहत आपको ये देखने को मिलेगा। यह पॉलिटी के अंदर क्या ये सटर क्या है, क्या लिखा आपने, मुझे समझ नहीं आ रहा। चलिए ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति द्वारा प्रख्यात मुख्य प्रावधान, तो ये जो हुआ था, जैसे ग्रुप ये अधिकारी है ना, जो मेन मुद्दा था वो ये था, जिस जो आईएएस पीसीएस होते हैं ये समझ लीजिए आप, पीसीएस तो ऐसे इनके अंदर नहीं आएंगे क्योंकि पुलिस केंद्र सरकार के अंतर्गत, तो जो आईएएस अधिकारी या आईआरएस अधिकारी वगैरह होंगे, ग्रुप ए अधिकारी जो दैनिक कैडर के अंतर्गत आते हैं, उनका स्थानांतरण। देखिए आईएएस होता सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है, लेकिन जब उसको स्टेट डेपुटेशन मिला रहता है, जब वो स्टेट में नौकरी कर रहा था, तो स्टेट सरकार इनके ट्रांसफर वगैरह काम देखती है। जैसे मान लीजिए एक डिस्ट्रिक्ट में कोई डीएम है तो उसे ट्रांसफर करके दूसरे डिस्ट्रिक्ट में डालना है, तो ये राज्य सरकार का काम है। तो दिल्ली सरकार में यही काम को लेकर के विवाद था। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली सरकार के अंतर्गत है, तो केंद्र सरकार ने एल ए अधिकारियों, जो दैनिक कैडर कहा जाता है, जो दिल्ली वाले कैडर्स हैं उसको दैनिक, अगर आपको दैनिक कैडर मिलता है तो आपको दिल्ली में, लद्दाख में, अंडमान निकोबार में, ये सब चीजों पे आपको आ, काम करने का मौका मिलेगा। तो इसी की पोस्टिंग, इन्हीं की पोस्टिंग, स्थानांतरण, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में डालना, इसी मुद्दे को लेकर के ये पूरी बात थी। तो वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर ये डिसीजन ले लिया करते थे, तो केस किया था और इस केस में फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दिल्ली राज्य सरकार को राहत मिली थी। बाद में वो राहत इस बिल के जरिए या इस अध्यादेश के जरिए कम करने का प्रयास किया था। अध्यादेश के ट्रिपल तिहरा श्रृंखला है, सत्ता संघर्ष होता है तब ये लाया जाता है, सत्ता संघर्ष है ही वहां, वहां आपकी है, वहां ये है, प्रावधानों संबंधित मुद्दे, अब इसकी जांच होगी देखते। तो इसलिए देखिएगा ना, केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं वो क्या कर रहे हैं कि हर एक विपक्ष की जो सरकार, विपक्ष की जो पार्टियां हैं उनके साथ मिल रहे हैं और बोल रहे हैं कि जो ये विधेयक है ना, जो ये अध्यादेश जारी हुआ, जब ये विधेयक बन के आएगा, जब ये बिल पेश किया जाएगा, तो आप इसका समर्थन मत कीजिए, आप इसको ये कीजिए। तो ये सब जगह घूम रहे हैं, आपने देखा होगा आजकल खूब दूसरे जगह जाते हैं। तो संवैधानिक चिंताएं क्या हैं? तो संवैधानिक चिंताएं देखिए, निर्वाचित सरकार तो कर सकती है, लेकिन उसका ये देखना होगा कि उसका जो तर्क है वो सही है कि नहीं। फिर जब अभी अब जब सदन शुरू होगा ना, तब ये जब विधेयक आएगा तब क्या होता है ये देखने वाली बात है। तब यहाँ पर ज्यादा हम लोग और अच्छे से इसको और अच्छे से हम लोग वहां पर डिस्कशन करेंगे इसको। तो एक बार विधेयक आने दीजिए, उसके बाद क्या पार्टियों का रुख होता है फिर हम लोग उसको अच्छे से देख लेंगे। इसको उस समय हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अभी आप इसको एक बार देख लीजिएगा। दूसरा है, इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ, चालीस मिनट हो गए हैं। आप लोग फिर से इसको ज्वाइन कीजिएगा, दो तीन जो छोटे आर्टिकल बचे उसको हम लोग कंप्लीट कर लेंगे।